आज हम बनाएंगे बनारस की फेमस टिक्की चाटकी रेस्पी इसे हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे कोई भी इसे बड़े आराम से बना सकता है आलू टिक्की की ये रेस्पी मेरे तरीके से यानि बनारसी श्टायल में एक बार जलू ट्राइए करें फुल रेस्पी दीखने के लिए वीडियो के अन तक बने रहे हैं, अगर आप में चनल पिन नए हैं चनल को सब्सक्राइब कर, बेले का नवला ना बोलें सलो दोस्तों, नमस्कार, नमस्ती, किर्टी के ट्विश किचन में आप सभी का स्वागत है करते, सबसे पहले हम लेंगे बायल आलू, इसे हम बढ़ियां सा चिल के एक बाउल में डाल देंगे, इसमें एड़ करेंगे एक चम्मच गरमसला पाउडर, स्वाधनुसार नमक, एक चम्मच चिली फ्लैक्स, और दो कल्चा अरा रोट, एक चम्मच जीरा भी एड़ कर देंगे, और आलू को बढ़ियां सा मसल के, इन सभी को मिलाते हुए, इसका बढ़ियां सा डो बना लेंगे, इसमें हम पानी बिल्कुल भी आड़ नहीं करेंगे, आप देख रहे हैं, य थोड़ा सा पानी लगाते हुए, थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथों में लेके, इसे गोला कार से देते हुए चप्टा कर लेंगे, यानि कि इसी तरीके से हम सारे टिक्की बना के तयार कर लेंगे, अब हम गैस पे एक पैन चप्टा होना चाहिए, इसमें डालेंगे तेल आप कोई भी ऑईल डाल सकते हैं, जब ऑईल गरम हो जाए तो एक एक करके हम सारे टिक्की पैन में ट्रांसफर कर देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मेडियम रखेंगे, आरके टच देने के लिए आप इसे तवे पे भी बना सकते हैं टिक्कियों को धीमी आज पर ही पकाया है, धीमी आज पर पकाने से जो टिक्की है वो क्रिस्पी बनेंगी ठीक इसे तरीके से हम टिक्कियों को उलट पलट कर बढ़िया सा फ्राई कर लेंगे और बढ़िया सा लाल होने के बाद इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं चाट लगाने के लिए हमने बाजार तयार कर लिया इसके लिए मैंने लिया है हरी चटनी, मिठी चटनी, कटेवे प्याज थोड़ी सी आलू भजिया नमकीन, कटेवे हरी मिर्च और चाट मसाला पाउडर तया किये हुए दोनों टिकी हमें एक प्लेट में ट्रांफर कर लेंगे और इसे चम्मस से इससरह से चप्टा कर लेंगे उसके उपर हम हरी चटनी, मिठी चटनी, थोड़ी सी हरी मिर्च कटेवे प्याज चाट मसाला पाउडर और आलू भजिया नमकीन डाल देंगे और इससे सब्व करेंगे कि आपको मेरी मज़ेदार रेस्पी कैसी लगी वीडियो पसंद है तो लाइक से और सब्सक्राइब करना ना मुझा